Hello everyone, this is Aarif Meo here and welcome to Crest Science Academy. आज हमें डिस्कस करना है cam pathway, plant physio का जो टॉपिक है cam pathway photosynthesis में। और इस पाथवे को पूरी डिटेल में पढ़ने के लिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले cam pathway होता क्या है, तो अगर हम बात करें सबसे पहले CAM pathway discovered late 1940। CAM pathway को 1940 में डिस्कवर किया था और जो ऑब्जर्व किया गया था ये पा-, पाथवे, ये दो बॉटनिस्ट थे, एक तो रॉनसन और दूसरा थॉमस। इन दोनों ने cam pathway को ऑब्जर्व किया था सबसे पहले क्रिसिलेसी फैमिली में। ठीक है, जो सकुलेंट प्लांट होते हैं, जैसे मान लो एग्जांपल कसकटा हुआ, ये जो होते हैं ऐसे प्लांट होते हैं जहाँ पर रेनी सीजन हो और रेनी सीजन हो और हॉट हो, जहाँ पर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो और बरसात भी होती हो, तो ऐसी जगह में ये प्लांट मिलते हैं हमें। तो जो कसकटा है ये जो है इसका एग्जाम्पल है। It is the carbon fixation pathway. ये क्या होता है कि कार्बन को कैसे फिक्स किया जाता है प्लांट में, इस तरह का एक पाथवे होता है कुछ प्लांट के अंदर। और अगर हम बात करें जो cam pathway लगभग 35 मिलियन ईयर्स अगो ये क्या है कि इवॉल्व हुआ था, क्योंकि प्लांट ने ऐसी अपनी एक प्लानिंग करी, एक स्ट्रेटजी बनाई कि हम रेनी कंडीशन में कैसे मतलब हाई सैलिनिटी के साथ में अपने आप को मेंटेन करना है। तो ये जो पाथवे होता है कहाँ पर होता है, हॉट और रेनी सीजन में ये पाथवे होता है। तो एक तो आपको ये ध्यान रखना है कौन सी कंडीशन में रहते हैं जहाँ पर हाई सैलिनिटी हो। ठीक है, अच्छा दूसरी अगर हम बात करें cam pathway सबसे पहले क्रिसिलेसी फैमिली है जो, इसके अंदर ये मिला था, बट ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इसके अंदर ही होता है, और बहुत सारी फैमिली जिसके अंदर ये देखा गया है, जैसे आर्किडेसी फैमिली है, चीनोपोडेसी फैमिली है, जो सकुलेंट प्लांट होते हैं। सकुलेंट प्लांट कौन से होते हैं? वो प्लांट जो अपने वाटर को बचाने के लिए, जो जिनका जो क्यूटिकल है या लीफ है या स्टेम है, वो सारे क्या होते हैं, थिक होते हैं, और जिनके स्टोमेटा रात को ओपन होते हैं। तो उनके बारे में कुछ अगर हम बात करते हैं इसी cam pathway, cam pathway का जो साइट है ये कहाँ पर होता है, इसकी तीन साइट होती हैं टोटल। ये कंप्लीट होता है साइटोसोल, उसके बाद वैक्यूल्स और क्लोरोप्लास्ट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ये कहाँ पर होता है। तो इसकी जो साइट है क्या है वो साइटोसोल्स, वैक्यूल्स और क्लोरोप्लास्ट के अंदर ये होता है।
अब चलते हैं कि ये जो cam pathway के जो, जो प्लांट्स होते हैं उनके पास में क्या वो करेक्टर होते हैं जिनकी वजह से वो इस इस पाथवे को एक अप्रूवल करते हैं, मतलब एक चलाते हैं अपने। सबसे पहले जो cam pathway के वो होते हैं उनका जो स्टोमेटा होता है वो स्कोटो एक्टिव स्टोमेटा होते हैं, क्योंकि इनके जो स्टोमेटा होते हैं वो रात को क्या होते हैं, ओपन होते हैं, और दिन के समय में वो क्या हो जाते हैं, during the day time the stomata close. तो रात को ये स्टोमेटा ओपन होते हैं और दिन को क्या होते हैं, क्लोज हो जाते हैं। इसकी इनकी जो क्यूटिकल्स रहती है इस तरह के प्लांट्स की वो थिक रहती है, जिससे उनका वाटर लॉस ना हो। जो लीफ की जो क्यूटिकल है वो क्या होती है, थिक होती है, जिससे ये वाटर के लॉस को क्या करते हैं, बचाते हैं, जिससे मिनिमम वाटर लॉस हो। दूसरी बात अगर हम बात करें, हाई जेंथोफिल पूल रहता है, इनका जो जेंथोफिल पूल है वो क्या है, बहुत ज़्यादा रहता है, ठीक है। और ये जो पाए जाते हैं ये जेरिक कंडीशन में पाए जाते हैं, these are found at the dry condition. कहाँ पे मिलते हैं, ड्राई कंडीशन में पाए जाते हैं। अगर हम बायोकेमिस्ट्री की बात करें cam pathway की, तो cam pathway का जो बायोकेमिस्ट्री है वो बिल्कुल सी फोर जैसा है, बट सी फोर और जो उनके जैसा है, बट सी फोर और जो सी थ्री पाथवे थोड़ा सा एक स्पेशल सेपरेशन हो जाता है, एक स्पेशल बाउंड्री हो जाती है इन सब की, तो इसकी वजह से थोड़ा सा ये अलग होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कैसे होता है cam pathway, दिन के टाइम पर क्या होता है इसमें और रात के टाइम पर क्या होता है। ये हमारा है cam pathway. तो यहाँ जो ये नाइट है, नाइट के टाइम पर स्टोमेटा इनके क्या होते हैं, ओपन रहते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो नाइट के टाइम पर स्टोमेटा ओपन होते हैं यहाँ ये जो है। तो जब रात को स्टोमेटा ओपन है, यहाँ देखो आप ये, और दिन के टाइम पर इनके स्टोमेटा क्या होते हैं, क्लोज होते हैं। आप यहाँ देख सकते हो दिन के टाइम में स्टोमेटा क्लोज हैं। तो नाइट के टाइम पे at the night time stomata are open during the CAM sub CAM pathway, night time stomata are open, so CO2 will come inside the cell. So CO2 अंदर आएगी रात के वक्त, क्योंकि रात को टाइम में क्या होता है कि जो स्कोटो एक्टिव प्लांट होते हैं ये इनका स्टोमेटा होता है जो रात को ओपन होता है। CO2 यहाँ पर आने के बाद जो आपका मतलब जो रिएक्शन करता है वो हाइड्रो साइटोसोल में जाकर जो वाटर है उसके साथ CO2 का दोनों का रिएक्शन होगा और वो कार्बोनिक एनहाइड्रेज यहाँ एक एंजाइम्स होता है जो बाइकार्बोनेट को बनाता है। ये बाइकार्बोनेट हमारे जो यहाँ पे ऑलरेडी जो साइटोप्लाज्म रहता है, इसके अंदर सुक्रोज रहता है, फ्रक्टेन, स्टार्च वगैरह रहता है। ये जो पीईपी है, फॉस्फोइनोल पायरुवेट, फॉस्फोइनोल पायरुवेट यहाँ से आप देखिए, फॉस्फोइनोल पायरुवेट पेपकेज एक एंजाइम स्रोत होता है और ये बाइकार्बोनेट के साथ में मिलकर ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनाता है, जो कि oxalo acetic acid four carbon compound होता है। ऑक्सैलो एसिड क्या है? फोर कार्बन कंपाउंड होता है। अच्छा, यहाँ पर फिर क्या होता है कि रिडक्शन के एन ए डी एच और N A D plus malate dehydrogenase की वजह से क्या बना देता है, ये मैलेट बना देता है। और रात के टाइम पर ये मैलेट इकट्ठा हो जाता है कहाँ पर, वैक्यूल्स के अंदर, और यहाँ से दो प्रोटॉन के साथ मिलकर ये मैलिक एसिड बना देता है, जिसकी वजह से सारी रात ये क्या करता है, ये वैक्यूल्स के अंदर इकट्ठा रहता है। अब ये जो वैक्यूल्स है एट द डे टाइम, यहाँ से ये मैलेट निकलेगा और मैलेट निकलने के बाद में क्या होगा, ये सीधा एम डी एच के साथ मिलकर एक दोबारा से ऑक्सैलो एसिड, यहाँ देखिए आप at the day time stomata close, तो यहाँ पर सी ओ टू तो अंदर आ नहीं सकती, जिसकी वजह से बंद हो गई। अब यहाँ पे क्या होगा, ये जो मैलेट है ये जाता है और ये मैलेट जाने के बाद में क्या होता है कि मैलेट यहाँ पे एक एंजाइम से मैलिक एंजाइम, ये क्या करेगा, ये इसको कन्वर्ट करता है मैलेट को पायरुवेट में। किसमें करता है, पायरुवेट में। और पायरुवेट में करने, करने के बाद में पायरुवेट डी कार, कार यहाँ पर है एक एंजाइम्स, और इस एंजाइम्स की मदद से ये किस वापस रिटर्न बैक हो जाता है फास्फोइनोल पायरुवेट में। और उसके बाद ये दोबारा से ये साइकिल्स चलती रहती है, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनाएगा, फिर मतलब फिर मैलेट, और फिर दोबारा से ये, ये जो साइकिल है यहाँ से दोबारा से इस तरह से चलेगी। तो एक बार और हम रिपीट कर देते हैं यहाँ पर सबको। दिन के टाइम पे सी ओ टू आती है inside the cells and it will react to the water and after give it will give the bicarbonate. There are the P E P already present in the cytoplasm, so it will react with the enzymes of the P E P phosphoenol pyruvate kinase. So it will form the after the reaction oxaloacetic acid, and after the reduction by the help of the enzymes M D H, it will convert into the malate. Malate will accumulate at the in, uh, vacuoles at the night, night time, during the night time, when the in early in the morning it when the it will expose in the sun, the the C O two will not enter because of the closed stomata. That is the reason the malate will, uh, dissociate into the, uh, To malic acid dissociate into the malate and the two protons, and then it will go again to the pi, pi, convert pyruvate into the cytoplasm. So by the enzyme of ME, after the pyruvate it will also use the, uh, energy and PEP decay enzymes help, and it will convert into the PEP. After that you can carry on the this reaction again. So this is totally all about the CAM pathway. Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe if you like my video.